दिपावली पर्व को लेकर लोगों में उत्सा नजर आने लगा है। दिपावली पर कुमारों की चहरे पर खुशी नहीं है क्योंकि प्रदूशन नियंतरन बोड ने गाजियाबाद को रेड जोन घोशित कर दिया है। साथ ही सभी तरह की भट्टियों को बंद कराया जा रहा है जिसके चलते कुमारों को बरतन पकाने में दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। चजाँ, कब से काम कर रहा है है ऐगी, इस साल क्या हालात है कामके। इस साल सबसळसदा काम कर रहा है है। साथ साल सबस्Heart राओन है। 60 साल रहा उन सबसेदा राओन है। क्या उमीद है निल हो पाई के जब़र दिवाली से पहले। देखो यह तर मुश्किल से लग रहा है कितना डाउना काम है हाफ है बिल्कुल हाफ है क्या तैयारियां की है जबर आपन दिवाली की तैयारी यही करिया है तीवे बना रखने सब कुछ अपना जो और माल इदर उदर से लाग है दर रखा अच्छा के लिए कर रखा फावन्दी दिक्क्त कुछ हो रही है आपका अच्कल पावन्दी तो है यह जो को भट्टी पर हाँ अब एक प्रशान करता है कोई नगर निगम या पुलिस वाले परेशांट तो तो अपने तरफ से पोई उपड़ सा ओडर नहीं है मिट्टी के बरतन बनाने वाले श्री चंद प्रजापती ने बताया कि लॉकडाउन लग जाने की वजह से काम में मंदी दर्च की गई है साथ ही प्रदूशन नियंतरन विभाग ने भट्टियों के इस्तमाल पर पूर्णता रोक लगा दी है अब बट्टी लगाने के लिए मना करते हैं और माल बने नियुक्त पगेगा नियुक्त रोजी रोटी की जो समझचा है हमां समने वह पहला होगी अब ये तो देखने वाली बात होगी कि दिपावली की सीजन में कुमारों का काम कैसा रहता है लेकिन सवाल खड़ा होता है कि प्रिशासन पर एक तरफ पिया मोधी मिट्टी के बरतन खरीदने पर जोर देते हैं तो आई दूसरी तरफ मिट्टी के बरतन पकाने वाली भट्टियों को बंद किया जा रहा है ऐसे में मिट्टी से बनने वाले सामान का काम देश में कैसे आगे बढ़े का पंज़ाब के इसरी के लिए गाजियाबाद से आकाश गर के रिपोर्ट